दोस्तों, क्या आप वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं और कंप्यूटर पर video edit kaise karte hai आपको सीखना है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको free video editing software के बारे में बताऊंगा जिसमें वाटरमार्क बिल्कुल नहीं आएगा और सॉफ्टवेयर के लिए आपको कोई खर्चा भी नहीं देना पड़ेगा। आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पर जो पहला free video editor है उसका नाम है ओपन शॉट video editor. बहुत अच्छा video editor है, बिल्कुल फ्री है, किसी भी तरह का वाटरमार्क इस video editor के अंदर नहीं दिखाई देता है। इसको आप विंडोज़ के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, मैकबुक के अंदर यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री रहता है। आप इसके अंदर वॉइस एडिट करना है, वीडियो को कट करना है, ये सारी चीज़ें आप इसमें कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक एक करके इनके जो फीचर्स हैं इतने सारे यहाँ पर दे रखे हैं, उनको आप पढ़ सकते हैं और आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो video editor है उसका यहाँ पर आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। इस डाउनलोड के ऊपर आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं और इसका डाउनलोड लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। उसके बाद में दूसरा जो video editor है वो है मोवावी video editor. ये video editor कंप्यूटर के लिए विंडोज़ में और मैक में दोनों में सपोर्ट करता है। विंडोज़ के अंदर मैं आपको बता सकता हूँ, यहाँ पर ये हमने इंस्टॉल कर रखा है और ज़्यादातर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके जो फीचर्स हैं वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मेन मेन जो इसके फीचर्स हैं वो दे रखे हैं। वीडियो एडिटिंग के लिए भी यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं और ऑडियो एडिटिंग के लिए भी यहाँ पर आपको अलग-अलग टूल दे रखे हैं। इसके अंदर आप वीडियो को कट कर सकते हैं, ट्रिम करना है, म्यूट करना है, म्यूजिक ऐड करना है, इंट्रो वगैरह सेट करना है, कुछ इफेक्ट्स वगैरह लगाने हैं, या फिर आप यहाँ पर ट्रांजिशन अप्लाई करना चाहते हैं, टेक्स्ट लगाने हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे टेक्स्ट इफेक्ट्स मिल जाते हैं, इंट्रो वगैरह पहले से बने बनाए हैं, स्टिकर्स वगैरह बहुत सारे इसमें आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको केवल इनका जो डैशबोर्ड है, जो इंटरफेस है वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो आप इनके वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर download for download for free का ऑप्शन दे रखा है, आप इस पर क्लिक करके इसको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। फिर अच्छा लगे तो इनको बाय कर सकते हैं। वैसे गूगल पर बहुत सारे इनके क्रैक वर्जन भी अवेलेबल है, वो आप अपनी इच्छा से ले सकते हैं। अब तीसरा जो video editor है वो मैं आपको मोबाइल के लिए बता रहा हूँ। मोबाइल के लिए आपको काइन मास्टर मिलता है, पावरफुल video editor है जो कि आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। ये आपको दोस्तों ऐप स्टोर और प्ले स्टोर दोनों पर मिल जाएगा, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल के लिए बेहतरीन काइन मास्टर जो video editor है वो पावरफुल एडिटर है और इसका जो वाटरमार्क आता है फ्री में जब आप यूज़ करते हैं वो काफ़ी हद तक आप मोड एप्लीकेशन यूज़ करके उसको हटा भी सकते हैं। लेकिन अगर आप इनके प्रीमियम जो फीचर्स हैं उनको यूज़ करना चाहते हैं तो इनका आप पेड वर्जन ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं। अब यहाँ पर जो चौथा video editor है वो है फिल्मोरा। फिल्मोरा काफ़ी प्रचलित है, काफ़ी तीन चार साल से फिल्मोरा काफ़ी ज़्यादा लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और रेगुलर इसमें अपडेट होने के कारण ये काफ़ी बढ़िया video editor बन चुका है। विंडोज़ और मैक दोनों के लिए अवेलेबल है। यहाँ से आप फ्री डाउनलोड पे क्लिक करके अपने कंप्यूटर के लिए, विंडोज़ के लिए, मैक के लिए इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में इसका इंटरफेस मैं आपको बताता हूँ, हमने इंस्टॉल कर रखा है। इसके अंदर भी बिल्कुल वैसा ही बिल्कुल सिंपल डैशबोर्ड आपको मिलता है, समझने में बहुत ज़्यादा आसान है। इसके अंदर आप वीडियो को कट करना, कलर बैलेंस करना, इफेक्ट्स लगाना, हर एक चीज़ इसके अंदर आपको अवेलेबल हो जाती है। ज़्यादातर आप अगर वीडियो को ईजिली एडिट करना चाहते हैं तो आप फिल्मोरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिल्मोरा नाइन, टेन इनके नए नए वर्जन्स आते रहते हैं। इसके अंदर भी आपको ऑडियो के लिए बहुत सारे इसके यहाँ पर आपको रॉयल्टी फ्री बैकग्राउंड म्यूजिक मिल जाते हैं। टेक्स्ट इसमें बहुत सारे मिलते हैं। इसमें आपको टेक्स्ट के अलग-अलग यहाँ पर आपको डिज़ाइन देखने को मिलेंगे, इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे, ट्रांजेक्शन्स, इफेक्ट्स, एलिमेंट्स इसके अलग-अलग इसमें दे रखे हैं। एलिमेंट्स और बहुत सारे हैं और स्प्लिट स्क्रीन का इसमें ऑप्शन है जो कि काफ़ी बढ़िया रहता है वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। अगर आप व्लॉगर हैं, व्लॉग बनाते हैं तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छा video editor है। उसके बाद में हम नेक्स्ट video editor को चेक कर लेते हैं। और ये जो video editor है ये फ्री में भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको प्रीमियम चाहिए तो आप गूगल से, इनके वेबसाइट से आप इनका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। काफ़ी कम कीमत पर आपको ये मिल जाता है बाय नाउ पे क्लिक करके। बाकी एक बार आप फ्री में यूज़ करिए, अगर आपको समझ में आता है, सही लगता है तभी आप ले लीजिएगा। अगला जो यहाँ पर मैं आपको video editor बता रहा हूँ वो है ट्यूटोरियल्स के लिए और स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए कैमटेसिया स्टूडियो। टेकस्मिथ का कैमटेसिया स्टूडियो आपको मिलता है जो कि स्क्रीन को रिकॉर्ड भी करता है और वीडियो को एडिट भी करता है। और ख़ास तौर से अगर आप ट्यूटोरियल रिकॉर्ड करते हैं तो आप कैमटेसिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रहा कैमटेसिया स्टूडियो। इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, कोई भी वीडियो अगर आप एडिट करते हैं तो ईजिली आप इसके अंदर एडिट कर पाएंगे। ट्यूटोरियल्स वगैरह अगर आपको एडिट करने हैं तो, क्योंकि इसके अंदर आपको जूम इन जूम आउट का फीचर मिलता है, कर्सर का इफेक्ट्स मिल जाता है। इसके अंदर आपको कॉल आउट्स का ऑप्शन मिलता है जिसके अंदर कोई भी चीज़ अगर आपको हाईलाइट्स वगैरह करवानी है तो आप करवा सकते हैं। जो शॉर्टकट की कौन सी प्रेस हुई है तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप कुल मिला के ट्यूटोरियल्स वगैरह क्रिएट कर रहे हैं, कंप्यूटर स्क्रीन अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो ये जो कैमटेसिया स्टूडियो है बहुत अच्छा रहता है। आप रिकॉर्ड द स्क्रीन पे क्लिक करके स्क्रीन को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी हम स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहे हैं, इस तरफ आप देख सकते हैं।
तो जो कैमटेसिया स्टूडियो है वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग और साथ में आपके जो ट्यूटोरियल्स है, क्लासें अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आप इसको फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो फ्री ट्रायल दे रखा है, अच्छा लगे तो फिर आप इसको बाय भी कर सकते हैं। बाकी अदर ऑप्शन आप खुद के आप चेक कर सकते हैं, अलग-अलग आपको गूगल से फ्री में मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल 5 ऐसे video editor बताए हैं जिनको आप फ्री में भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने आपको एक तो ओपन सोर्स video editor बताया है जो, जो कि बिल्कुल ही ओपन सोर्स है और उसके अंदर आपको बाय करने की ज़रूरत नहीं है, वाटरमार्क भी नहीं आता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और SGS EDUCATION YouTube channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं। नमस्कार।